विजाइनल डिस्चार्ज सडनली बहुत बढ़ गया है, प्रेगनेंसी का साइन है क्या ये? मुझे आजकल दिन भर थकान लगती है, दिन भर मन करता है सो जाऊँ, बैठती हूँ तो थकान लगती है, बोलती हूँ तो बोला नहीं जाता, हाँफती हूँ, क्या मैं प्रेग्नेंट हूँ? मेरे पेट में एक अलग सा एक अलग सा सेंस। आज का वीडियो उन छोटी छोटी बातों को लेकर जो कि आपको पता ही नहीं है कि ये प्रेगनेंसी के साइंस हैं। सबको पता है पीरियड मिस होता है, आपने प्रेगनेंसी टेस्ट कर लिया, बड़ा ईजीली हो जाता है। आपको पता है कि इरेगुलर साइकिल्स है तो आपको थोड़ा सा रुक कर प्रेगनेंसी टेस्ट करते हो या फिर डॉक्टर के पास चले जाते हो। बट कुछ सिम्टम्स जो आप डॉक्टर से पूछना ही भूल जाते हो या फिर डॉक्टर के पास जाने से पहले ही आपको ये सिम्टम्स परेशान करते हैं, वो छोटी छोटी बातें जो आज तक शायद मैंने किसी वीडियो में आपको नहीं बताई। तो आज स्टार्ट करते हैं कि आपको क्या क्या प्रॉब्लम्स होती हैं। मेन प्रॉब्लम्स तो सबको पता है, पीरियड मिस हो गया, नोजिया हो गया, उल्टी जैसा लग रहा है, आपको भूख नहीं लग रही है, आप जो खाते थे वो आपको देख के उल्टी जैसा लग रहा है, आपको मसालों की स्मेल आ रही है, आपका मन नहीं कर रहा है ये सब खाने का, ये सब तो सबको पता है। अब विजाइनल डिस्चार्ज क्यों बढ़ता है? विजाइनल डिस्चार्ज प्रेगनेंसी में इसलिए बढ़ता है क्योंकि आपका जो सरफेस एरिया है, जो आपकी बच्चेदानी का मुंह है, उसके अंदर ब्लड सप्लाई ज़्यादा आ गई है, क्योंकि पूरा पूरा जो बच्चेदानी है वो चेंज हो रहा है, उसके अंदर एक छोटा सा भ्रूण आ गया है। भ्रूण आने की वजह से आपका सारा ब्लड, जो आपका हार्ट है, वो सारा ब्लड बच्चेदानी की तरफ फेंक रहा है। तो आपकी विजाइना में पेन होगा, आपकी विजाइनल डिस्चार्ज बढ़ जाएगा, आपकी जो नीचे योनि है यानी कि विजाइना, उसमें एक अलग से पेन्स, एक अलग से सेंसेशंस उठेंगे। आपको लगेगा नीचे मुझे प्रेशर पड़ रहा है, बार बार यूरिन जैसा लगेगा, बार बार यूरिन जैसा इन्फेक्शन की वजह से भी लगता है, बट आपको यूरिन जैसा बार बार क्यों लगेगा? क्योंकि यूट्रस बड़ा हो रहा है, बच्चेदानी बड़ी हो रही है और आगे है ब्लैडर, तो बच्चेदानी बड़ी होकर उसके ऊपर प्रेशर डाल रही है, तो आपको लगेगा बार बार यूरिन जाना है मुझे। तो ये सारे सेंसेशन होते हैं प्रेगनेंसी में। विजाइनल डिस्चार्ज बढ़ता है, विजाइनल पेन होता है, बार बार यूरिन लगती है। दूसरा सिम्टम होता है फटीग, यानी कि बैठे बैठे थकान, पूरे टाइम ऐसे आंखें चक्कर, नींद आ रही है, स्पेशली जो पहली बार प्रेग्नेंट होती है, जो फर्स्ट टाइम प्रेग्नेंट होती है उनको आदत नहीं होती है। पहली बार उनके अंदर कोई भ्रूण आ रहा है, उस उनके अंदर वो पैटर्नल टिश्यू यानी कि पार्टनर का थोड़ा सा टिश्यू आ रहा है। ये तो आपको पता है बच्चा माँ और बाप दोनों के अंशों से बनता है, तो जब बच्चा बन रहा होता है तो बच्चे के अंदर फादर के भी टिश्यूज़ होते हैं, फादर के भी हार्मोन्स होते हैं, तो वो हार्मोन्स पहली बार उस लेडी के अंदर एक्सपोजर हो रहा है, ठीक है, एक तरह से एक फॉरेन बॉडी पहली बार उस लेडी की बॉडी के अंदर डेवलप हो रही है, तो इसलिए ये सारे सिम्टम्स होते हैं। थकान होना, प्लस वो यंग होती है, उस समय हार्मोनल चेंजेस होते हैं, नई नई शादी हुई होती है या फिर कह लो पहली बार प्रेग्नेंट हुई है, तो ये सारे चेंजेस आते हैं। सेकेंड प्रेगनेंसी में इतना सब नहीं पता चलता। बच्चेदानी के अंदर थोड़े थोड़े कॉन्ट्रैक्शंस शुरू होते हैं, नीचे की तरफ जो हैवीनेस लगती है वो सिर्फ बच्चेदानी का साइज़ बढ़ता है इसलिए नहीं होती, बच्चेदानी थोड़े थोड़े कॉन्ट्रैक्शंस करती है। इसको हम मेडिकल स्टूडेंट्स को भी पढ़ाते हैं, इसको बोलते हैं हम पाल्मर साइन। पाल्मर साइन यानी कि बच्चेदानी के अंदर चार से छः हफ्ते, आठ हफ्ते तक छोटे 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 कॉन्ट्रैक्शंस होते हैं, क्योंकि बच्चेदानी के अंदर कोई नई चीज़ आई है। करीब ये सोच लो ओवुलेशन के पाँच दिन बाद ये बच्चा ट्यूब से निकल के यूट्रस के अंदर आ जाता है। तो आपका पीरियड मिस होने से पहले या प्रेग्नेंट हो चुकी हैं, वो बच्चा यूट्रस में आ चुका है, आपको पता नहीं चला क्योंकि पीरियड मिस नहीं हुआ, लेकिन आपको अलग अलग से सेंसेशन शुरू हो गए, आपको नीचे पेन हो गया, आपको क्रैम्पिंग शुरू हो गई, आपके पेट में ऐसे कॉन्ट्रैक्शंस आ रहे हैं, आपको विजाइनल पेन शुरू हो गया, आपको हो सकता है थोड़ा बहुत स्मेल आने लगे नोज़ से, क्योंकि आपका जो स्मेल सेंसेशन है, जिसको कि बोलते हैं अंदर स्मेल की बड्स, वो बहुत ज़्यादा एक्टिव हो जाती हैं, तो ये सारे चेंजेस आने शुरू हो जाते हैं। सिमिलरली आपके ब्रेस्ट में चेंजेस आते हैं, ब्रेस्ट में टेंडरनेस, क्योंकि निप्पल के जो चारों तरफ जो वाइट ब्लैक कलर का एरिया होता है जिसको हम एरियोला बोलते हैं, उसके अंदर अभी आ, मिल्क की जो डक्ट्स होती हैं, जो पतली पतली नलकियाँ होती हैं, वो बननी शुरू हो जाती हैं। आपको लग रहा होगा इतनी जल्दी कैसे? यस, हार्मोनल चेंजेस शुरू हो जाते हैं। दूध भले ही नौ महीने बाद आएगा ब्रेस्ट में, कुछ लोगों को पाँचवें छठे महीने से भी दूध आना शुरू हो जाता है, लेकिन ये तैयारियां शुरू से शुरू हो जाती हैं। सारे वो टिश्यूज़, वो सारा एरिया जो बच्चे को आगे जाके हेल्प करेगा, चाहे वो बच्चेदानी का एरिया हो, चाहे वो ब्रेस्ट हो, ये सारा बड़ा हो रहा है। तो विजाना बड़ा हो रहा है, यूट्रस बड़ा हो रहा है, तो नीचे पेन हो रहे हैं, आपको एक अलग सा सेंसेशन होगा जब आप उठ के खड़ी होंगी। कई बार पेशेंट मेरे को बोलते हैं मैडम नीचे की तरफ प्रेशर रहता है, उठ के बैठते हैं या खड़े होते हैं तो एकदम से तेज़ दर्द होता है। तो मैं उनको बोलती हूँ धीरे से पेट पे हाथ रख के करवट लो, धीरे से पेट पे हाथ रख के उठो, क्योंकि झटके से उठोगे तो आपका सारा चीज़ जो हैवी हो रहा है, वो लिगामेंट स्ट्रेच हो रहे हैं, मसल स्ट्रेच हो रही है, वो पेन करेगा। सिमिलरली ब्रेस्ट में आपका ब्रेस्ट बड़ा हो रहा है, अंदर ग्रोथ हो रही है, जो अंदर फैटी टिश्यू के अंदर डक्ट्स हैं मिल्क की, वो ग्रो कर रही हैं, तो आपका जो चारों ब्लैक एरिया है निप्पल के चारों तरफ का, उसके अंदर छोटे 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 पिंपल्स जैसे डेवलप हो जाएंगे। और वो पिंपल्स नहीं होते, वो मॉन्टगोमेरी ट्यूबरकल्स होते हैं। मॉन्टगोमेरी ट्यूबरकल्स यानी कि वो उन नलकियों के मुंह होते हैं जो नलकियां बाद में दूध बनाएंगी। तो ये सारे चेंजेस आपके अंदर होंगे। एक बड़ा कॉमन सिम्टम है शॉर्टनेस ऑफ ब्रेथ, यानी कि बात करते करते हाँफ जाना या फिर चलते चलते हाँफ जाना। नॉर्मल चल रहे हैं, तीन चार कदम उठाए, हाँफ गए, थक गए, लेट गए, क्योंकि बीपी लो हो रहा है। प्रेगनेंसी में बीपी लो होना बड़ा नॉर्मल है, क्योंकि सारा का सारा आपका जो हार्ट का ब्लड है वो यूट्रस में जा रहा है। और प्रेग्नेंट लेडी में क्या होता है कि बॉडी तैयारी करती है कि आपका ब्लड लॉस ज़्यादा ना हो डिलीवरी के समय, तो आपका जो ब्लड है वो बहुत हाइपर डायनेमिक सर्कुलेशन में आ जाता है। यानी कि एक नॉर्मल औरत में जो पाँच साढ़े पाँच लीटर ब्लड होता है वो करीब सात लीटर तक पहुंच जाता है जब डिलीवरी होती है, क्योंकि करीब एक लीटर तो ऐसे ही बह जाता है डिलीवरी के समय, चाहे वो नॉर्मल डिलीवरी हो चाहे सिजेरियन हो, तो वो एक लीटर जो ब्लड बह जाता है उसको कंपेंसेट करने के लिए बॉडी के अंदर पानी भर जाता है, इसलिए आपको स्वेलिंग होती है, इसलिए आपका हीमोग्लोबिन भी बारह से दस पे आ जाता है, क्योंकि अंदर पानी भर गया है। तो ये तो नॉर्मल चीज़ें हैं जो बॉडी करती है। इसकी वजह से आपको थोड़ा सांस लेने में तकलीफ, क्योंकि बच्चा ऊपर आ रहा है तो आपका ये वाला जो फेफड़े हैं वो ऊपर की तरफ पुश हो गए, तो आपको सांस लेने में तकलीफ। साथ में आपका जो हार्मोन प्रोजेस्ट्रॉन है जो प्रेगनेंसी को मेंटेन कर रहा है, वो भी एक तरह का एक हार्मोन है जो कि आपके रेस्पिरेशन रेट को बढ़ाता है, तो आप हाँफने लग जाती हैं, आप छोटी छोटी ब्रेथ लेती हैं, नॉर्मल ब्रेथ नहीं लेती हैं, इसलिए आप थोड़ा सा बोलती हैं, हाँफ जाती हैं, रुकती हैं, फिर वापस बोलती हैं। तो ये बड़ा नॉर्मल है, अनलेस कि आपको कफ हो, अनलेस कि आपको कोई और प्रॉब्लम हो, अस्थमा हो, आपके लंग्स में प्रॉब्लम हो, तो बात अलग है। अदरवाइज़ ये बड़ा ही नॉर्मल है कि बातें करते करते हाँफ जाना, या फिर आपको मन करता है मैं लेट जाऊँ, या फिर बॉडी में स्वेलिंग आ रही है, या फिर टू मच स्मेल हो रहा है, या फिर आपको चलते चलते भी ऐसा लग रहा है कि मैं थक गई, मैं बैठ जाऊँ, मेरे को मस्कुलर पेन हो रहा है, ये सब नॉर्मल है। Last but not the least, आपको गैस्ट्रिक सिम्टम्स होते हैं। जिन लोगों को ऑलरेडी बहुत ज़्यादा गैस बन रही है उनको प्रेगनेंसी में और ज़्यादा गैस बनती है। कारण एक तो आपका फूड डाइजेशन कम हो जाता है, क्योंकि बच्चा ऑब्वियसली पेट को दबा रहा है तो जो आप खा रहे हैं वो ऊपर जा रहा है, बट ये होता है पाँचवें छठे महीने के बाद। शुरू से गैस क्यों बनती है? शुरू से गैस क्यों बनती है? क्योंकि आपके अंदर जो हार्मोन प्रोजेस्ट्रॉन है वो दिक्कत देता है। अगर आपको याद हो मेरा एक वीडियो आया था पीएमएस, यानी कि pre menstrual syndrome. Pre menstrual syndrome में भी ये हार्मोन बढ़ा हुआ होता है, क्योंकि पीरियड आने से पहले प्रोजेस्ट्रॉन का लेवल बढ़ता है, ये आपके ब्रेस्ट को बड़ा कर देता है, बॉडी में पानी भर देता है और आपकी जो स्मूथ मसल्स हैं, जो आपकी आंतों की मसल्स हैं, उनको रिलैक्स कर देता है। तो आपको कॉन्स्टिपेशन होता है, तो जो आपके अंदर मूवमेंट होना चाहिए बॉडी के अंदर इंटेस्टाइन्स का, वो होता नहीं है, गैस भर जाती है, खाना खाते आपको फुलनेस हो जाती है, आपके पेट का खाना नीचे नहीं जाता, वहीं पड़ा रहता है। तो ये सारी प्रॉब्लम्स प्रेगनेंसी में बड़ी कॉमन है। तो जब भी आपको लगे कि मुझे लग रहा है शायद मैं प्रेग्नेंट हूँ और इस तरह के सिम्टम्स आ रहे हैं, तो डेफिनेटली आपको समझ में आएगा कि ये सिम्टम्स क्यों आ रहे हैं और ये इंडिकेटिव है कि ये प्रेगनेंसी है। डेफिनेटली डेफिनेट टेस्ट तो तभी होगा जब आप प्रेगनेंसी टेस्ट करेंगे, डॉक्टर अल्ट्रासाउंड करके आपको बताएंगे कि बच्चा है, बट ये सारे सिम्टम्स आपको एक तरह से एक इंडिकेशन देंगे कि शायद आप प्रेग्नेंट हैं। तो वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक जरूर करिएगा, शेयर जरूर करिएगा और बहुत ही जल्दी मैं हाजिर होंगी नया वीडियो लेकर। और अगर आपको किसी भी तरह की कोई प्रॉब्लम मेरे से डिस्कस करनी है तो मेरे से कंसल्ट करने के दो तरीके, एक तो मेरे हॉस्पिटल का एड्रेस ये आप सबको पता है, आप वहाँ आइए, अपॉइंटमेंट ले लीजिए। व्हाट्सएप नंबर है nine three five eight five four five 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 six. ये फेक नंबर नहीं है, ये मेरी सेक्रेटरी का नंबर है। बहुत से लोग व्हाट्सएप करते हैं कि कहीं फेक तो नहीं है। अगर आपको ऑनलाइन कंसल्ट करना है तो आप इस नंबर पर लिख दीजिए कि भाई हमको ऑनलाइन वीडियो कॉलिंग के थ्रू मैडम से बात करनी है। और अगर हॉस्पिटल आना है तो आप अपॉइंटमेंट ले लीजिए कि मैडम अवेलेबल है कि नहीं। तो आइए मेरे से कंसल्ट करिए। बहुत से पेशेंट्स पिछले चार साल से अलग अलग जगह से मेरे से कंसल्ट करने आ रहे हैं and I am always there to help you. Thank you.